हेलो नौस्कार दोस्तों कैसे आप सभी एक बार फिर से आप सभी का स्वागा थे आपके अपने यूटूब चैनल प्रॉफिट असडी में तो आज किस वूड़ो में बात करने वाले है अगामी आपका रेलवे ग्रूप डी भरती जिसका नोटिफिकेशन अक्टूबर में र और जितने भी छात्र जो है आईटिए पास आउट हैं उन लोगों के लिए अच्छी खबर आ रही है परन्तु जितने भी छात्र हाँ पर 10 पास है क्या उन लोगों को मौका मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा अगर मौका मिलेगा तो कौन-कौन से पोस्ट पर भरती आएगे तो 10 वाले अप्लाई कर पाएंगे कौन-कौन सा बिवाग जो है आईटिए को दिया जाएगा चात्रों को दिया जाएगा संपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं इससे पहले जितने चैनल पर फर्स्ट के लिए बेस्ट बुक लेकिया है जो किरन पब्लिकेशन की तरफ से रिलीज किया गया है और अगर आपने भी एलपी और टेक्निशन आर्पे फेसाई कॉंस्टेबल या फिर गुरूपडी भरती की त्यारी के बारे में सोचे अगर आपने अभी तक अपना प्रिप्रेशन कोशन देखने को मिलेगा दूसरा नमबर में बात करेंगे तो रिजिनिंग जिसमें सतासी सो से ज़्यादा आपको सौल्ट प्रैक्टिस पेपर और प्रिवियस एर कोशन देखने को मिलेगा इसके बाद बात करें तो सबसे महतोपुन खान सर के द्वारा रची 27,000 से ज़् भरती है और जिस भरती के वारे में आपने सोचा है उसमें अपना एक सीट पक्का कर सके इस बुक को खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिक मिलेगा नहीं तो नियरे बुक इस्टोर पर जाके इस बुक को पर्चेस कर सकते हो तो देखिए साथियो रेलवे एक एसा विवाग है जिसमें हर बार यहां पे बंपर भरती लाखों में भरतीया देखने को मिलती थी हलाकि कुछ शालों से यहां पे रेलवे में भरती का जो आकड़ा है कम हो गया है परन्तु अब लग रहा कि जो आकड़ा पहले यहां पे छिपा कर रखा गया था वेकेंसी क कि आपका जो level 1 group D का भरती आने वाला है वो आपका अक्टूबर में release किया जाएगा जिसमें एक लाग से ज़्यादा पदो पर आपका bumper बहाली होने वाला है ठीक है तो जैसे यहाँ पर जब level 1 का बाद आता है क्योंकि सबसे ज़्यादा जो form apply होता है वो group D में होता है जो पहले group D आप group C के नाम से जाना जाता है या फिर level 1 के नाम से जाना जाता है सबसे ज़्यादा competition आपको level 1 में देखने को मिलता है क्योंकि इसमें minimum educational qualification ही यहाँ पर 2019 में बात करेंगे तो 10 वी पास रखा गया था हलाकि 2019 में ITI लागू था परंतु यहाँ पर protest होने के बाद आगजनी होने के बाद railway के बोगियों को जलाने के बाद मतलब बहुत भ्यावा इस्तिति हो गया था जिसके कारण यहाँ पर सरकार को फैसला लेना पड़ा कि ITI को हटा कर यहाँ पर 10 वी पास minimum educational qualification को कर देना चाहिए और 2018-19 भरती में ऐसा ही हुआ ठीक है परंतु यहाँ पर अभी एक official notification आया है 28-6-2024 के डेट में 28 जुन में और 9 जुलाई से आपका form स्टार्ट हो जाएगा जो आपका 8 अगस्तक चलेगा ठीक है तो देखे इसमें कितनी भरती आई है कितनी नहीं आई है उससे मतलब नहीं है इसमें जो आपका level 1 जो group D path के अंतरगात आता है उसमें क्या qualification रखा गया ह सबसे बड़ी बात वो आप लोगों को समझना है देखे जब आप स्क्रॉल करके नीचे बढ़िएगा तो ये qualification का area आता है ठीक है qualification का area आता है इसमें total number और post वेगरा पताये गया है तो ये आपको ध्यान नहीं देना post से हमें अभी इसमें कोई मतलब नहीं है हमको basically देखना है कि इसमें आपका level 1 के लिए क्या qualification रखा गया है तो अगर आप देखोगे तो आपका जो doubt है कि सबसे ज़्यादा जो doubt है वो 10th वाले candidate को आ रहा है बहुत सारे idea वाले candidate बोर्डे सार ऐसा तो नहीं होगा कि 18-19 मजिस तरह प्रोटेस्ट होगा फिर और अशा प्रोटेस्ट granted by NCBT पहला condition रखा गया है कि वैसे candidate form को भर सकते हैं जिहोंने 10 वी के बाद apprenticeship का course किया है मतलब 10th प्लस CCA का certificate है और CCA का certificate कहां से होना चाहिए सिर पौर्सिप railway से होना चाहिए अगर 10 वी के बाद आप railway से apprentice का course किये हो तो आप इस भरती के लिए आवेदन कर सकते हो पहला condition ठ किये दूसरा condition बोला जा रहा और 10th pass from a recognized board with ITI for appointment in civil engineering, mechanical, electrical, snt and catering department दूसरा condition बोला जा रहा कि अगर आपके पास CCA नहीं है तो दूसरा condition में आप 10 वी के साथ-साथ ITI भी अगर किये हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं ठीक है और ITI और CCA वालों को कौन साथ इपार्टमेंट मि उनको मिलेगा भाईया, civil मिलेगा, mechanical मिलेगा, electrical मिलेगा, snt and catering department इनको दिया जाएगा ठीक है ये पूरा हमारा जो था 10th प्लस CCA और 10th प्लस ITI का qualification था जो पैरा 1 में बताए गया था अब पैरा 2 में देखिए क्या बोला जा रहा कि 10th pass और ITI और equivalent from a recognized board for appointment in other department मतलब simple यहाँ पे है कि 10th pass, ITI pass और जो भी equivalent qualification रहेगा उन लोगों के लिए भी post आएगा परंतु कौन कौन से department के लिए other department, other department में क्या आजाएगा सई से समझेए जो आपका civil engineering, mechanical, electrical, snt और catering department को छोड़ कर ठीक है ये total अगर आप count करोगे तो ये 5 department को छोड़ कर जो other department बसता है department में आपका आता है points man, ठीक है, hospital attendant का जो post रहता है वो आता है other department में, तो ये सभी post पे 10th वाले applicable होंगे, ठीक है, अब देखिए competition कैसे बढ़ेगा, 10th वालों के लिए ध्यान से समझेए, अब माले जिए कि points man का जो vacancy है, आप ये points man वालों के लिए 10th वाले तो eligible होंगे ही हो होंगे, मतलब 10th वाले भी form भरेंगे, ITI वाले भी form भरेंगे उस पे, परन्तु जो आपका civil, mechanical, electrical, snt और catering department का vacancy आएगा, उसमें सिर्प और सिर्प यहाँ पे जो eligible होंगे, वो आपका ITI वाले छात्रे eligible होंगे, इसमें 10th वाले form नहीं भर पाएंगे, परन्तु जो 10th वा करता है, कि sir, vacancy का क्या ratio रहेगा, कि कितना vacancy आएगा, तो कितना 10th वालों को मिलेगा, कितना CC वालों को मिलेगा, तो देखिए, वो vacancy के उपर भी पूरा depend करता है, मतलब most of यह जान लीजिए, कि 80% से जादा vacancy या जो है, वो आपको यहाँ पे ITI वालों के लिए सिर्प र मिलेगा, बाकी यहाँ पे देखिए, association और संगठान यहाँ पे लगतार प्रयास कर रहा, कि OTS लाने का अगर one time settlement हो गया, तो बहुत बड़ी बात है, और नहीं तो फिर quota को increase कराने की भी बात चल रही है, जैसा अपडेट आएगा, आपको अपडेट दिया जाएगा, बाकी हम next video में आपको बताएंगे, कि अगर एक लाख पद पर भरती आती है, तो 10th वालों को कितना seat मिलेगा, ITI वालों को कितना seat मिलेगा, और हमारे CCA वाले साथी को कितना seat मिलेगा, ठीक है, तीनों educational qualification वाले चातरों के बारे में हम बात करेंगे next video में, अगर इसी लेटर आपक